हेलो नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel technical with sas में। तो दोस्तों मैं हाजिर हूं एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ जो कि यूपी आईटीआई एडमिशन 2023 के लिए होने वाली है। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी लोगों का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा है कि सर मेरिट लिस्ट आपने बोला था 20 तक आ जाएगी, लेकिन 20 आज हो गया, 20 को भी नहीं आई आप हमारी मेरिट लिस्ट। तो दोस्तों मैं आप लोग को आज बताने वाला हूँ क्यों अभी तक आपकी मेरिट लिस्ट नहीं आई और कब आपकी आ सकती है। तो दोस्तों मैंने आपको पहले भी आपको एक वीडियो में बताया था कि अभी आप जो डीजीटी है आपका, वो आपका जो है आईटीआई का एग्जाम करा रहा है। क्या करा रहा है? आईटीआई का एग्जाम करा रहा है। सारे आईटीआई कॉलेज में आपके एग्जाम के लिए बिजी हैं। उसके बाद दोस्तों आपका एक सीआईटीएस कोर्स होता है, उसमें भी जो है डीजीटी कंडक्ट कराता है, उसका भी एग्जाम होने वाला है। और अभी सीआईटीएस का नया एडमिशन हो रहा है तो उसमें भी डीजीटी जो है अपनी इन्वॉल्विंग किए हुए है। तो इन बहुत सारी चीज़ों के रिलेटेड डीजीटी बहुत सारी इन्वॉल्व इन्वॉल्व है आपके जो है कामों में। उसके बाद दोस्तों बात करें यूपी आईटीआई का जो है अभी आईटीआई का जो आपका एग्जाम हो रहा है फर्स्ट ईयर और जो है फाइनल ईयर वालों का, वो एग्जाम प्रोसेस में है। और दोस्तों इसमें अगर वो मेरिट लिस्ट दे देते हैं तो बच्चे मेरिट लिस्ट देने के बाद उनको जो है एडमिशन के लिए फिर तुरंत जाना पड़ेगा। कि कब जाना पड़ेगा? एडमिशन के लिए तुरंत जाना पड़ेगा। तो एडमिशन के लिए तुरंत जाने के लिए फिर उनको जो है कॉलेज में अभी तो एग्जाम चल रहे हैं, उसमें टीचर सारे सब बिजी हैं, तो उनका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन कैसे होगा। तो दोस्तों आप सभी लोगों को पता है जो आईटीआई का एग्जाम अभी चल रहा है वो दस जुलाई से चलेगा। कब तक? चार अगस्त तक। कब तक चलेगा? चार अगस्त तक। दस जुलाई से जो है आपका चार अगस्त तक जो है आपका एग्जाम चलना है। तो दोस्तों अब आप यही समझ लीजिए कि आपका जो आपकी मेरिट लिस्ट आएगी वो समझ लीजिए कि इस इस टाइम पर आएगी कि आपका जैसे ही आपका एग्जाम खत्म हो आईटीआई वालों का, आप लोग जाकर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करा पाएँ। तो दोस्तों मुझे जहां तक लगता है आपकी जो मेरिट लिस्ट आएगी इसी जो है जुलाई के लास्ट में आएगी। कब आएगी? जुलाई के लास्ट में, लगभग 27-28 जुलाई को हमें लगता है 27-28 जुलाई को आएगी। उसके फिर तीन चार पाँच दिन बाद आप जाकर के कॉलेज में डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करा पाएंगे। दोस्तों क्यों मैं कह रहा हूँ ऐसा कि मेरा अनुमान इसलिए ऐसा चल रहा है कि आपका जब एग्जाम खत्म होगा आईटीआई का तभी तो आप जाएंगे, तभी तो नए बच्चों का एडमिशन होगा, क्योंकि टीचर भी एग्जाम में बिजी रहते हैं, बहुत सारे वर्क होते हैं। तो अभी जो है एग्जाम चल रहा है यूपी आईटीआई में भी आईटीआई का एग्जाम अभी चल रहा है। तो इसलिए दोस्तों आपका एग्जाम जब चार जुलाई चार अगस्त को जब खत्म होगा तो उसी के उसी के दौरान उसी के दरमियान जो है दोस्तों लास्ट जुलाई में जो है आपका मुझे लगता है मेरिट लिस्ट इसकी आने वाली है। तो इसलिए दोस्तों अगर पहले आ जाती तो बहुत अच्छी बात है। तो उसके पहले दोस्तों मेरा जो अनुमान है जो मैं देख रहा हूँ, क्योंकि हर बार जो एग्जाम हो गया रहता है तभी जो है रहता है दस दिन या बारह दिन के अंदर आ जाती है। अगर अभी तक नहीं आई दोस्तों तो इसी लास्ट जुलाई में आएगी। जब मेरिट लिस्ट आएगी उसके तीन चार दिन बाद आपको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा, तो वही आपको जो है हमें लगता है दोस्तों बुलाया जाएगा। तो आप लोग दोस्तों लगातार इस चैनल पर अपडेट रहिए, जैसे ही मेरिट लिस्ट आएगी मैं आपको उसकी जानकारी दूंगा, क्योंकि दोस्तों आपके लिए चैनल बहुत हेल्पफुल होता है, होने वाला है और होता भी है दोस्तों, क्योंकि मैं सारी आईटीआई से रिलेटेड जानकारी अपने इस यूट्यूब चैनल के द्वारा आपको देता हूं। तो दोस्तों चलिए एक चीज़ मैंने और जो है आपके जो है थंबनेल में लगाई है कि आप लोग किस बार कैसे 50% वाले भी गवर्नमेंट कॉलेज पा सकते हैं। तो दोस्तों ये सिर्फ एक सिंपल सा फंडा है, आपकी जितनी भी आपकी जितनी भी जो है लिस्ट आएगी, मेरिट लिस्ट जैसे आएगी, फर्स्ट नहीं, नहीं हुआ, सेकंड थर्ड जितनी भी आएगी, तो आपको क्या करना है, प्रॉपर मेरिट लिस्ट में भाग लेते जाना है। ऐसा नहीं है कुछ लोग क्या करते हैं, पहली मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया छोड़ दिए, फिर उन्होंने छोड़ दिया कि अब मेरा नाम ही नहीं आएगा, दूसरी मेरिट लिस्ट आई, चलो वहाँ तक कुछ लोग रुकते हैं, लेकिन दोस्तों आपको लास्ट तक मेरिट लिस्ट में जो है रुके रहना है। उसके बाद भी दोस्तों कभी-कभी कॉलेज में, गवर्नमेंट कॉलेज में जो है सीटें खाली रह जाती हैं। क्या होता है, गवर्नमेंट कॉलेज में जो है सीटें खाली हो जाती रह जाती हैं, तो आप लोग वहां पर भी पता कर लेना, जब सारी लिस्ट आ जाए उसके बाद भी क्या सर सीट तो खाली नहीं है, तो जब सीट खाली होती है तो डायरेक्ट वहां पर एडमिशन हो जाता है दोस्तों। तो ये जो है दोस्तों पचास परसेंट भी अगर आपका नंबर है या प्लस पचास से प्लस है नंबर, तब भी आपको जो है दोस्तों वहाँ से जो है आपको कॉलेज में एडमिशन गवर्नमेंट में मिल सकता है। तो इसलिए दोस्तों ये फंडा आप लोग जरूर जरूर आजमाइएगा। और दोस्तों बस इतनी सी जानकारी आप लोग को देनी थी। मेरिट लिस्ट जो आनी है दोस्तों, हमें लगता है कि अब वही आपके जुलाई लास्ट में आएगी, सत्ताईस अट्ठाईस या तीस जुलाई तक भी आ सकती है, तो सत्ताईस अट्ठाईस जुलाई तक आएगी दोस्तों। लेकिन जैसे आएगी मैं आपको अपडेट करूंगा। और दोस्तों अब वीडियो को यहीं एंड करूंगा, और एंड करने से पहले दोस्तों कि आप लोग अगर नए हैं इस यूट्यूब चैनल पर तो आईटीआई से जुड़ी हुई किसी भी जानकारी के लिए आप जरूर इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। और आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं, डायरेक्ट बात करना चाहते हैं, तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है, आप उस लिंक के थ्रू हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाइए, ताकि हमसे आप डायरेक्ट बात पर पा-, कर पाएँ दोस्तों, और आपसे हम आपकी प्रॉब्लम को डायरेक्ट सॉल्व कर पाएँ। तो दोस्तों मिलेंगे ऐसी नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। नए हो तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching दोस्तों।